या फिर संत संप्रदाय, यही है वो चैप्टर। आइए एक एक क्वेश्चन के बारे में चर्चा करते हैं। लीजिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। पूछा जा रहा है वागड़ की मीरा किसे कहा जाता है? वागड़ की जो मीरा है वो किसे कहा गया है? ऑप्शन है गौरीबाई, पन्ना धाई, रानाबाई या फिर कर्मावती। वागड़ की मीरा, देखिए रानाबाई जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये भी। इन्हें राजस्थान की दूसरी मीरा कहा जाता है, याद रखिएगा। पूछा जाए राजस्थान की दूसरी मीरा किसे कहते हैं, याद रखिएगा रानाबाई। रानाबाई जिनकी धाम है आपके हरनावा गांव में, हरनावा जो कि परबतसर तहसील में आता है, परबतसर जो कि वर्तमान डीडवाना कुचामन जिले में आता है। ठीक है, यहां पूछा गया है वागड़ की मीरा, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर है A is correct answer, Gauribai. Panna Dhai आप सब जानते ही हैं, त्याग व बलिदान की मूर्ति कहा जाता है, त्याग व बलिदान की मूर्ति, जिन्होंने मेवाड़ के महाराणा उदय सिंह की रक्षा के लिए अपने पुत्र चंदन का बलिदान दिया था, वो है पन्ना धाई। कर्मावती आप सब जानते ही हैं, हाड़ी रानी के नाम से प्रसिद्ध है और चित्तौड़ के दूसरे शाके के समय इन्होंने जोहर किया था। चलिए, तो यहां पर ऑप्शन नंबर हो जाएगा वागड़ की मीरा गौरीबाई। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है राजस्थान में नरसिंह के नाम से प्रसिद्ध है, यानी हमारे राजस्थान में ऐसे कौन से संत हैं जिनको भगवान नरसिंह का अवतार माना गया है। देखिए कवि दुर्लभ जी जो है, याद रखिएगा ये किसके अवतार हैं, ये है नरसिंह के अवतार, इसीलिए इन्हें कहा जाता है राजस्थान का नरसिंह। और इनके द्वारा जो पंथ चलाया गया था वो भी था आपके नरसिंह पंथ। चलिए कमेंट करके बताइए इस नरसिंह पंथ की पीठ कहाँ है। तो यहां पर ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए is correct answer, कवि दुर्लभ जी, याद रखिएगा। ठीक है, अगला अगला क्वेश्चन है राजस्थान रा प्रसिद्ध संत धन्ना भगत कठे रहा, यानी कि हमारे राजस्थान के अंदर जो प्रसिद्ध संत हुए हैं संत धन्ना जी जाट, वो कहाँ के हैं? संत धन्ना जी, देखिए संत धन्ना जी की हम बात करते हैं तो इनकी जो जन्मस्थली है वो तो है आपके धुवन गांव टोंक। लेकिन जब आप जाट इतिहासकार पढ़ते हैं तो जाट इतिहासकारों के अनुसार इनकी जो जन्मस्थली है वो दूदू जिले के अंदर है, फागी तहसील में चोरू गांव। लेकिन क्वेश्चन हमेशा से यही आया है, संत धन्ना जी जाट का संबंध कहां से है, याद रखिएगा धुवन गांव टोंक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यहीं पर इनका पेनोरमा बनाया जा रहा है, ये भी याद रखिएगा। तो यहां ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी इज करेक्ट आंसर. अगला, अगला है धन्ना भगत के गुरु कौन थे? संत धन्ना जी के गुरु कौन थे, ये आपसे पूछा जा रहा है। कबीर, नानक, रामानंद या नामदेव। देखिए संत जो धन्ना जी हैं, याद रखिएगा, इनको कहा जाता है राजस्थान का रामानंद, राजस्थान का रामानंद। राजस्थान में भक्ति आंदोलन का जनक कहा जाता है इनको, राजस्थान में भक्ति आंदोलन का जनक पूछा जाए, राजस्थान में भक्ति आंदोलन का जनक किसे कहा जाता है? संत धन्ना जी। और संत धन्ना जी के जो गुरुजी हैं वो है रामानंद जी। देखिए हमारे राजस्थान के दो ऐसे प्रसिद्ध संत हैं जो कि रामानंद जी के शिष्य हैं, एक तो है संत धन्ना जी और एक याद रखिएगा संत पिंपा जी। तो संत धन्ना जी और संत जो पिंपा जी हैं, इन दोनों के ही जो गुरु हैं वो है रामानंद जी, याद रखिएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर यहां हो जाएगा C is correct answer, Ramanand ji. और आखिरी में आपको पता ही है संत धन्ना जी बनारस चले गए थे। चलिए अगला क्वेश्चन ये लो, फॉरेस्ट गार्ड के अंदर आया आपके कि राजस्थान की दूसरी मीरा, पूछा नहीं है, इन्होंने खुद ही बताया है कि राजस्थान की जो दूसरी मीरा है संत रानाबाई का जन्म कहाँ हुआ था? कुड़की, कापड़ोद, साबला या हरनावा। तो यहां से दो बड़े अच्छे क्वेश्चन निकलते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, एक तो संत रानाबाई है, ये राजस्थान की दूसरी मीरा है, याद रखिएगा। ठीक है, अब आप ये कहेंगे सर पहली मीरा कौन है, तो पहली मीरा मीराबाई खुद है, जिनका जन्म कुड़की ग्राम में हुआ है, जैतारण तहसील वर्तमान ब्यावर जिला। और संत रानाबाई का जो जन्म है वो हुआ है आपके हरनावा में, याद रखिएगा। हरनावा जो वर्तमान परबतसर तहसील में आता है। ठीक है, परबतसर जो कि डीडवाना कुचामन जिले का भाग है। अगला ये लीजिए, फिर यही क्वेश्चन आया कि भक्त संत रानाबाई का जन्म कहाँ हुआ, ये सीटी में पूछा। देखिए ये तो फॉरेस्ट गार्ड में इस प्रकार से पूछा, राजस्थान की जो दूसरी मीरा है रानाबाई का जन्म, यहां पूछ लिया भक्ति संत रानाबाई का जन्म, एक ही बात है। ऑप्शन नंबर आपको पता ही है क्या हो जाएगा, A is correct answer, Harnawa में। ठीक है, चलिए अब यहां पर पूछने का तरीका जैन एग्जाम के अंदर कि हरनावा जो गांव है वो किस संत से जुड़ा हुआ है, मीरा, रानाबाई, लालगिरी जी या सुंदरदास जी। पूछने का तरीका चेंज कर दिया इन्होंने, बाकी वही है। बताइए इसका आंसर क्या होगा। चलिए ठीक है, रानाबाई जी। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है धोली धूप, जबकि ये नाम है धोली दूब। धोली दूब राजस्थान के किस संत से संबंधित है? एक स्थान दे रखा है धोली दूब, पूछा जा रहा है ये किस संत से संबंधित है। देखिए ये जो धोली दूब है, सबसे पहली बात तो ये जिस जिले में है वो जिला है अलवर। कहाँ है? अलवर। और यहां पर जिस संत की जन्मस्थली है, जिनका जन्म हुआ है 1540 के अंदर, और वो संत हैं आपके संत लालदास जी। यानी कि ऑप्शन नंबर जो है वो है D is a correct answer. स्थान देकर संत का नाम पूछ लिया, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यहां? D is a correct answer. अगला, अगला है निम्नलिखित संतों में से कौन मेवात क्षेत्र से संबंधित है? यानी कि आपके सामने चार संत दे रखे हैं और पूछा जा रहा है कौन से ऐसे संत हैं जो मेवात क्षेत्र से संबंधित है। अच्छा, मेवात क्षेत्र का मतलब अलवर भरतपुर, हालांकि अब तो नए जिले भी बन गए हैं, डीग भी बन गया है वो, तो मेवात क्षेत्र से संबंधित पूछा जा रहा है। ऑप्शन है हरिदास जी, दादू दयाल जी, पीपा जी और लालदास जी। तो आप कहेंगे सर मेवात क्षेत्र में मेव जाति के एक संत जिनका नाम है संत लालदास जी, एक तो ये है, और एक मेवात क्षेत्र से संबंधित संत और हुए हैं संत चरणदास जी, लेकिन यहां ऑप्शन के अंदर एक ही है लालदास जी। ठीक है, तो मेवात क्षेत्र में दो प्रसिद्ध संत हैं, एक लालदास जी है और एक चरणदास जी है। ठीक है, लेकिन यहां ऑप्शन में लालदास जी, तो ऑप्शन नंबर सी लालदास जी। अगला लीजिए, बड़ा अच्छा और बड़ा ही शानदार सा क्वेश्चन बताइए। पूछा जा रहा है संत लालदास जी के संबंध में कौन सा तथ्य जो है वो असत्य है? कौन सा तथ्य है जो कि असत्य है? चार बातें दे रखी है, आपको पहचानना है कौन सी बात गलत है। पहली क्या है, लालदास जी की वाणी नामक ग्रंथ दो भागों में विभाजित है, ये तो बात सही है। एक इनकी और रचना भी है लालदास जी की चेतावनियां। दूसरा है इनका जन्म मेवात प्रदेश में हुआ है, बिल्कुल हुआ है, धोलीदूब गांव के अंदर हुआ है जो कि अलवर में आता है। ये शादीशुदा थे, बिल्कुल थे। सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में इनका देहांत हुआ। आप कहेंगे नहीं सर, संत जो लालदास जी हैं, याद रखिएगा इनका जो जन्म है वो हुआ है 1540 में। जन्म तो कब हुआ है याद रखिएगा 1540 में, लेकिन इनकी जो मृत्यु है वो हुई है सोलह सौ अड़चास में। ठीक है, तो यहां पर जो ऑप्शन नंबर है वो हो जाएगा डी इज इनकरेक्ट, याद रखिएगा। ठीक है, डी है वो क्या है आपके गलत है।
लीजिए अगला क्वेश्चन। अगला है, संत लालदास जी खाली जगह के लिए अच्छी तरह से जाने जाते हैं। मूर्ति पूजा, सांप्रदायिक सद्भावना, समाज सुधार या फिर इनका सरल जीवन। संत लालदास जी खाली जगहों के लिए अच्छी तरीके से जाने जाते हैं। देखिए सबसे पहले तो संत लालदास जी जो हैं वो मेव जाति से थे। मेव जाति जो है ये एक मुस्लिम जाति है। तो मेरे हिसाब से आपको आइडिया हो गया होगा कि राजस्थान के एकमात्र ऐसे संत जो जन्म से मुस्लिम है लेकिन कर्म से हिंदू है, यानी सांप्रदायिक सद्भावना। जैसे आप पढ़ते हैं ना, सांप्रदायिक सद्भावना के लिए जिला कौन सा है कि अजमेर, सांप्रदायिक सद्भावना के लिए मेला कौन सा है कि रामदेवरा वाला, सांप्रदायिक सद्भावना का प्रतीक कौन से लोक देवता है या कौन सी लोक देवी है तो सच्चाई माता, सांप्रदायिक सद्भावना का प्रतीक किस संत को कहा जाता है तो लालदास जी, सांप्रदायिक सद्भावना का प्रतीक कौन सा लोक नाट्य है तो तूरा कलंगी, पढ़ते हैं नहीं? तो यहाँ ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी is correct answer. सांप्रदायिक सद्भावना का प्रतीक जिस संत को कहा जाता है वह है संत लालदास जी। ठीक है, अगला, कुणसे पंथरा अनुयायी मेव मुसलमान गणा है, यानी कि ऐसे कौन से पंथ है जिसका अनुयायी मेव मुसलमान घना है? दादू पंथीरा घना है, विष्णुई पंथरा घना है, लालदासी पंथरा घना है या फिर गुदड़ पंथरा घना है। यानी कौन से पंथरा जो अनुयायी है वो मेव मुसलमान घना है, मतलब ज्यादा है। तो अब आप जानते ही हैं कि मेव मुसलमान से संबंधित जो संत हैं हमारे राजस्थान में वो है आपके लालदास जी, और लालदास जी द्वारा चलाया गया जो पंथ है वो है आपके लालदासी संप्रदाय। तो ऑप्शन नंबर है C is the correct answer. ठीक है, ऑप्शन नंबर हो जाएगा यहां सी। अगला देखिए, निम्नलिखित संतों में से कौन जन्म से मुस्लिम थे और कर्म से हिंदू कहलाए थे, इसीलिए वो सांप्रदायिक सद्भावना के प्रतीक माने जाते हैं। यानी कि ऑप्शन नंबर जो है वो हो जाएगा आपके सामने सी, यहां पर भी लालदास जी ही है। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। अगला, अगला है चोपड़ा नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? चोपड़ा नामक ग्रंथ, देखिए वैसे हमारे राजस्थान में एक चोपड़ा झील भी है पाली में, एक चोपड़ा ग्रंथ भी है, एक मांगलिक कार्यों के तहत भी चोपड़ा प्रयुक्त करते हैं। यहां चोपड़ा नामक ग्रंथ की जो रचना है वो है आपके संत मावजी। कौन है? संत मावजी, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर है ए is correct answer. अगला, अगला क्वेश्चन है, वाद विवाद शैली में लिखे गए ग्रंथ चोपड़ा संबंधित है।
अब यहाँ क्वेश्चन पूछने का तरीका थोड़ा सा अलग है। अलग आप इस प्रकार से कह सकते हैं कि इन्होंने क्या किया कि वो ग्रंथ देकर डायरेक्ट संत का नाम नहीं पूछा, वो संत किससे संप्रदाय से संबंधित है वो पूछा। देखिए चोपड़ा, इस चोपड़ा ग्रंथ के लेखक आप कहेंगे सर संत मावजी, और संत मावजी का जो संप्रदाय है वह है निष्कलंक की संप्रदाय, निष्कलंकी संप्रदाय। तो इसका मतलब चोपड़ा का जो संबंध है वो किस संप्रदाय से है? निष्कलंक या निष्कलंकी संप्रदाय। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? C is a correct answer. ठीक है, C is a correct answer, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट। अगला, अगला है निम्नलिखित में से कौन सा वैष्णव संप्रदाय नहीं है? यानी कि ऐसा कौन सा संप्रदाय है जो कि इसमें से वैष्णव संप्रदाय नहीं है? निम्बार्क नहीं है, वल्लभ नहीं है, लालदास जी वाला नहीं है, या फिर निष्कलंकी नहीं है, वैष्णव संप्रदाय से संबंधित नहीं है। तो आप कहेंगे सर वैष्णव संप्रदाय से जो संबंधित नहीं है वह है निष्कलंकी, ये संत मावजी द्वारा स्थापित है। Option number C. अगला, संत मावजी किस संप्रदाय के प्रवर्तक हैं? अभी हमने पढ़ लिया, निष्कलंकी संप्रदाय। संत मावजी का संबंध कहां से है? ये अच्छा क्वेश्चन है, बताइए। संत मावजी का जो संबंध है वो कहां से है? बीकानेर से है, अलवर से है, जोधपुर से है, या फिर डूंगरपुर से है? बताइए। Very very important. संत मावजी कल्कि अवतार माना गया है इनको। अब यहां पूछा गया कहां से संबंधित है, तो आप कहेंगे सर ये लो, ऑप्शन नंबर जो है वो है D is correct answer, Dungarpur. वैसे संत मावजी आप जानते ही हैं, इनके द्वारा एक धाम स्थापित की गई है जिसका नाम है बणेश्वर धाम। बणेश्वर धाम है ना, नवाटापरा गांव डूंगरपुर में, वो संत मावजी द्वारा ही स्थापित की गई है। और यहां पर याद रखिएगा खंडित शिवलिंग की पूजा होती है। और बाकी जियोग्राफी की दृष्टि से आप जानते ही हैं कि यहां पर त्रिवेणी संगम भी है, सोम, माही और जाखम का। ठीक है, चलिए अगला, अगला है मावजी के अनुयायी उन्हें विष्णु का खाली जगह मानते हैं, वराह अवतार, कल्कि अवतार, मत्स्य अवतार या वामन अवतार। चर्चा की थी अभी कि संत मावजी जो है वो कल्कि अवतार है। भगवान विष्णु के कौन से अवतार माने गए हैं? कल्कि अवतार। निम्नलिखित में से कौन सा संप्रदाय संत मावजी के द्वारा स्थापित किया गया है? चर्चा हमारी हो गई थी, निष्कलंकी संप्रदाय। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं।
अगला देखिए, अगला है निम्नलिखित में से कौन दादू दयाल का शिष्य नहीं है? आपके सामने चार ऑप्शन है और पूछ रहा है कि संत दादू दयाल के शिष्य नहीं है। आप कहेंगे सर सुंदरदास जी दादू दयाल के शिष्य हैं, रजब जी दादू दयाल के शिष्य हैं, गरीबदास जी इनके शिष्य हैं, लालदास जी नहीं है। हालांकि इनके समकालीन जरूर हैं लेकिन इनके शिष्य नहीं है, क्योंकि दादू दयाल का जन्म हुआ है 1544 में और लालदास जी का जन्म हुआ है 1540 में। ये समकालीन तो है लेकिन शिष्य नहीं है, इनका अलग संप्रदाय था, लालदासी संप्रदाय। अगला देखिए, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए। पूछा जा रहा है कि दादू के पार्थिव शरीर को किस स्थान पर समाधि दी गई थी? समाधि सांबर है, नरेना फुलेरा है, दादू खोल भेराना है या दादू समाधि खेड़ापा है? दादू जी के पार्थिव शरीर को किस स्थान पर, तो ये भेराना की पहाड़ी जिसे दादू खोल भेराना कहते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है वो हो जाएगा आपके सामने सी is correct answer. ठीक है, चलिए अगला, अगला है खालसा खाकी नागा राजस्थान के किस संप्रदाय के भाग हैं? देखो खालसा, खाकी, नागा, इसके अलावा विरक्त और उत्तरादे, ये जो शाखाएं हैं ये आपके कौन से संप्रदाय से संबंधित है? याद रखिएगा दादू पंथ। खालसा, खाकी, नागा, विरक्त और उत्तरादे, ठीक है, ये दादू पंथ से संबंधित है। ऑप्शन नंबर है आपके सामने बी। अगला, अगला है मुगल सम्राट अकबर द्वारा जिस संत को फतेहपुर सीकरी आमंत्रित किया गया था वे कौन है? यानी कि आप जानते हैं कि अकबर और संत जो दादू हैं इनकी जो मुलाकात है वो कहां पर हुई है? तो याद रखिएगा फतेहपुर सीकरी। फतेहपुर सीकरी कहां है? याद रखिएगा यूपी में। यहां पर इनकी मुलाकात हुई और यह मुलाकात किसके सहयोग से हुई थी? तो याद रखिएगा भगवान दास। भगवान दास के सहयोग से अकबर और संत दादू की मुलाकात हुई थी फतेहपुर सीकरी में। यहां पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी is correct answer, याद रखिएगा दादू दयाल। ठीक है, हाँ हाँ, ये मुलाकात कब हुई थी? तो पंद्रह सौ पिचासी, बिल्कुल सही है। तो पंद्रह सौ पिचासी में मुलाकात भगवान दास के सहयोग से फतेहपुर सीकरी यूपी में, अकबर वे संत दादू। चलिए अगला, अगला है किण संतरी वाणियारो संग्रहण हरडे वाणी नाम सु संकलित करियो। यानी कि ऐसे कौन से संत हैं जिनकी वाणियां जो है वो संग्रह करके क्या कहलाती है? हरडे वाणी। जैसे आप पढ़ते हैं दादूरी वाणी, दादूरा दोहा, मतलब जितनी भी वाणियां हैं उनको हरडे वाणी के नाम से, तो वो है दादू दयाल। ठीक है, याद रखिएगा, important, Dadu Dayal, very very important. अगला देखिए, अगला है दादू पंथ में सत्संग स्थल कहलाता है, मुक्तिधाम, अलख दरीबा, चोपड़ा या फिर रामद्वारा। बताइए दादू पंथ के अंदर जो सत्संग स्थल होता है ना उसे क्या कहते हैं? जैसे आप पढ़ते हैं कि विश्नोई समाज में जो सत्संग स्थल होता है उसे बोलते हैं सांथरी। उसी प्रकार दादू पंथ में जो सत्संग स्थल होता है उसे कहा जाता है अलख दरीबा। क्या बोलते हैं? अलख दरीबा। ऑप्शन नंबर है बी is correct answer. चलिए कमेंट करके बताइए हमारे राजस्थान का ऐसा कौन सा संप्रदाय है जिनका संबंध अलख निरंजन से है? अलख दरीबा तो चलो फिर दादू और दादू पंथ हो गया। ये अलख निरंजन किससे संबंधित है ये जरा बताइए। अलख निरंजन किससे संबंधित है, किस संप्रदाय से संबंधित है? अब संत गरीबदास जी, संत मिस्कनदास जी, संत माधोदास जी, संत बालिन जी, संत बखना जी, संत दास जी और संत रजब जी, ये सब के सब जो संत हैं वो जिस संप्रदाय से संबंधित है वो है दादूपंथी संप्रदाय। ऑप्शन नंबर जो है वो है आपके डी। अगला, अगला है रजब वाणी पुस्तक किस पंथ या संप्रदाय से संबंधित है? देखिए जो रजब वाणी है ये लिखी हुई है संत रजब की, रजब जी। ये संत जो रजब जी हैं ये दादू के शिष्य हैं और दादू का जो संप्रदाय है वो है दादू पंथ संप्रदाय। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? A is a correct answer, A is a correct answer. ठीक है, लीजिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है जीवन भर दूल्हे के वेश में रहते हुए दादू के उपदेशों का बखान करने वाले संत कौन थे? ऐसे कौन से संत थे जो आजीवन दूल्हे की वेश में रहे? बताइए फटाफट, बताइए आजीवन दूल्हे की वेश में रहने वाले व्यक्ति कौन थे?
चलिए शाबाश, जानते ही हैं आप सब, ठीक है। देखिए ये बात जिनके बारे में कही जा रही है वह है सांगानेर के पठान, सांगानेर के पठान जिनका नाम है संत रजब जी। शादी करने जा रहे थे, बीच में दादू जी के उपदेश चल रहे थे तो वहां रुक गए थे गलती से, और फिर इतने प्रभावित हुए कि उसी दुल्हे के वेश में बस संत बन गई। तो ऑप्शन नंबर जो है वो है आपके सामने बी इज करेक्ट आंसर. याद पूछा जा रहा है अष्टछाप कवि मंडली का संगठन किया है। देखिए अष्टछाप कवि मंडली, अष्टछाप यानी कि चार शिष्य तो आचार्य वल्लभ के और चार शिष्य ही विठलनाथ जी के, इनको मिलाकर जो मंडली बनाई गई थी चार चार आठ, अष्टछाप मंडली कहलाई। ऑप्शन नंबर है यहां पर A is correct answer, Vithalnath ने। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो है वो है A is correct answer, Vithalnath. अगला, अगला है आपके पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक थे मध्वाचार्य, निम्बार्क, चैतन्य महाप्रभु, या इसके अलावा है आपके सामने वल्लभाचार्य। देखिए पुष्टि मार्ग यानी कि वल्लभ संप्रदाय, पुष्टि मार्ग का मतलब क्या है? वल्लभ संप्रदाय, और वल्लभ संप्रदाय के फाउंडर कौन है? वल्लभाचार्य। यानी कि पुष्टि मार्ग के जो प्रवर्तक हैं वो है आपके वल्लभाचार्य। ऑप्शन नंबर है सी इज करेक्ट आंसर. अगला देखिए, अगला है निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ है? निम्बार्क संप्रदाय, देखिए हमारे राजस्थान में हम बात करते हैं तो हमारे राजस्थान में इसके जो प्रवर्तक हैं वो है आचार्य परशुराम जी। आचार्य परशुराम जी किसके? निम्बार्क संप्रदाय के। और निम्बार्क संप्रदाय की जो प्रमुख पीठ है वो है आपके सलेमाबाद, कहाँ है? Ajmer. Option number B is correct answer, B is correct answer, Salemabad Ajmer. याद रखिएगा रूपनगढ़ नदी के किनारे है ये। अगला, अगला है निम्न में से सगुण भक्ति का प्रचारक संत था। कबीर, नानक, दादू, ये तो सब निर्गुण के हैं। निम्बार्क जो संप्रदाय है वो आपके किससे है? सगुण से, याद रखिएगा। ठीक है, अगला, अगला है सलेमाबाद के अंदर जो निम्बार्काचार्य पीठ है जिसका नाम है निम्बार्क संप्रदाय। निम्बार्क संप्रदाय का ही दूसरा नाम है, याद रखिएगा, राधा वल्लभ संप्रदाय है, इसे ही बोलते हैं सनकादि संप्रदाय। ये जो भी संप्रदाय है इसकी जो पीठ सलेमाबाद में है, इसके प्रवर्तक कौन थे? तो हमने कहा था कि राजस्थान में निम्बार्क संप्रदाय के वो है आचार्य परशुराम। चलिए अगला देखिए, अगला है संत चरणदास जी की समाधि कहाँ स्थित है? संत चरणदास जी की समाधि कहाँ है? मेवात है, अलवर है, भरतपुर है या दिल्ली? देखिए संत जो चरणदास जी हैं इनका जो संप्रदाय है वो है चरणदासी संप्रदाय, और चरणदासी संप्रदाय की जो प्रमुख पीठ है वो आपके कहां पर है? दिल्ली। अच्छा, दिल्ली क्यों है? क्योंकि संत चरणदास जी की समाधि भी कहां है? दिल्ली। Option number C. अगला, अगला देखिए, अगला है संत चरणदास राजस्थान के किस जिले से संबंधित हैं? चरणदास जी जो हैं वो किस जिले से संबंधित हैं? देखिए चरणदास जी की हम बात करते हैं तो यहां पर देखिए जयपुर, भीलवाड़ा, बूंदी और अलवर। देखिए एक तो इनकी जन्मस्थली और एक इनकी समाधि स्थली, दो ही बड़ी महत्वपूर्ण बातें। समाधि स्थली तो पता ही आपको दिल्ली, इसीलिए तो चरणदास जी का जो संप्रदाय है चरणदासी संप्रदाय, उसकी प्रमुख पीठ कहाँ है? दिल्ली। और इनकी जो जन्मस्थली है वह है, याद रखिएगा, डेहरा गांव, और डेहरा गांव जिस जिले में आता है वो जिला है अलवर, वो है अलवर। याद रखिएगा अलवर के अंदर ही एक गांव है धोलीदुब। याद रखिएगा संत लालदास जी की जन्मस्थली है ये, संत लालदास जी की क्या रही है? जन्मस्थली। तो ऑप्शन नंबर यहां पर हो जाएगा D is a correct answer, Alwar. अगला, चरणदासी संप्रदाय की प्रधान पीठ कहाँ है? अब ये तो आप ही बताइए फटाफट कमेंट करके बताइए कि चरणदासी संप्रदाय है इसकी प्रधान पीठ कहाँ है?
तो आपको पता चली गया दिल्ली। चलिए, सहजोबाई के गुरु कौन थे? सहजोबाई, देखिए सहजोबाई जिसकी एक रचना बहुत प्रसिद्ध है, सहज प्रकाश। सहजोबाई की रचना है सहज प्रकाश, और सहजोबाई के जो गुरु थे वो थे संत चरणदास जी, याद रखिएगा। जैसा कि आपको पता ही है, ये क्वेश्चन देखिए कि दयाबाई और सहजोबाई किस संत की शिष्याएं थी? दयाबाई और सहजोबाई किस संत की शिष्याएं थी? तो आप कहेंगे संत चरणदास जी। दयाबाई और सहजोबाई, याद रखिएगा। अगला, अगला है दयाबाई एवं सहजोबाई का संबंध किस संप्रदाय से रहा है? इससे पहले पूछा कि दयाबाई और सहजोबाई का संबंध किस संत से है, तो चरणदास जी। किस संप्रदाय से है, तो संत चरणदास जी का ही संप्रदाय है चरणदासी संप्रदाय, ऑप्शन नंबर ए, याद रखिएगा। ठीक है, अगला देखिए, अगला है कुलजम स्वरूप किस संप्रदाय के उपदेशों का संग्रह है? कुलजम स्वरूप, देखिए कुलजम स्वरूप का संबंध जिस संप्रदाय से है वह है परनामी संप्रदाय। ये जो परनामी संप्रदाय है इसके जो प्रवर्तक हैं वो है संत प्राणनाथ जी। कौन है? संत प्राणनाथ जी। और याद ये भी रखिएगा कि जो परनामी संप्रदाय है इसकी जो प्रमुख पीठ है वो पन्ना में है, और ये पन्ना आपके एमपी में है। पन्ना कहां पर है? एमपी में। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा A is a correct answer, याद रखिएगा। ठीक है, अगला, अगला है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पूछा जा रहा है कि अलखिया संप्रदाय की स्थापना किसने की? देखिए अलखिया संप्रदाय, पीठ पूछी जाए तो बीकानेर है, और अलखिया संप्रदाय की स्थापना करने वाले जो थे वो थे स्वामी लालगिरी। ये स्वामी लालगिरी है, एक लाल नाथ जी है जसनाथी संप्रदाय से, और एक लाल दास जी है लालदासी संप्रदाय से, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर यहां पर है A is a correct answer, Lalgiri. अगला देखिए, अगला है आपके सामने बड़ा अच्छा बड़ा शानदार सा क्वेश्चन पूछा जा रहा है, कटे हुए कान तथा जटा निम्न में से किसका परिचयात्मक प्रतीक है? यानी कि कटे हुए नाक और जटा किसका प्रतीक है? गुज्जर, ओगड़ जोगी, रावल जोगी या मीणा? तो आप कहेंगे सर ओगड़ बाबा हुए ना, ओगड़ जोगी, उनके कटे हुए कान और जटा, ये लीजिए। अगला है आपके सामने, आचार्य तुलसी ने अणुव्रत आंदोलन का सूत्रपात किया है। और ये देखिए, ये जो आचार्य तुलसी है ना, ये आपके किस संप्रदाय से संबंधित है? तेरापंथ संप्रदाय से। तेरापंथ संप्रदाय के नौवें गुरु हैं जिनका नाम है आचार्य तुलसी, जिन्होंने अणुव्रत आंदोलन चलाया था 1949 में। ऑप्शन नंबर जो है वो है B is the correct answer.
लीजिए अगला, अगला है कुंडा पंथ के प्रणेता कौन थे? देखिए एक तो कुंडा पंथ और एक है आपके कामड़िया पंथ। देखिए कामड़िया जो पंथ है ये तो है रामदेव जी से संबंधित, और कुंडा पंथ जो है ये है आपके मल्लीनाथ जी से संबंधित। कुंडा पंथ और कामड़िया पंथ। ऑप्शन नंबर है B is correct answer, Rao Mallinath ji, याद रखिएगा। अगला, अगला है आपके सामने कि राजस्थान का तेरापंथी संप्रदाय निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? देखिए तेरापंथी संप्रदाय की तीन विशेष बातें हैं। एक तो यह है कि तेरापंथी संप्रदाय का संबंध किस धर्म से है, तो याद रखिएगा जैन धर्म से। तेरापंथी संप्रदाय के संस्थापक कौन है, तो याद रखिएगा भीकन जी। अच्छा, तेरापंथी संप्रदाय के जो नौवें संत हैं जिनका नाम है आचार्य तुलसी, इनके द्वारा एक आंदोलन चलाया गया है 1949 में, अणुव्रत आंदोलन। बस यही बात है केवल। तो ये किससे संबंधित है, याद रखिएगा जैन धर्म से, ठीक है, जैन धर्म से संबंधित है। लीजिए अगला, राजस्थान में तेरे पंथ के प्रवर्तक रहे हैं। अभी हमने चर्चा की कि ये जो तेरापंथी संप्रदाय है जो कि आपके जैन धर्म से संबंधित है, इसके जो प्रवर्तक हैं वो कौन है, तो याद रखिएगा भीकन जी, ठीक है, कौन थे, याद रखिएगा भीकन जी। अगला देखिए, अगला है आचित्य भेदा भेदवाद का संबंध किस संप्रदाय से है? चैतन्य संप्रदाय, निम्बार्क संप्रदाय, परनामी या लालदासी। देखिए लालदासी संप्रदाय में कुछ ऐसी बात है नहीं, निम्बार्क संप्रदाय परनामी नहीं, चैतन्य। बाकी आप पढ़ते ही लालदासी, निम्बार्क, परनामी सब याद रखिएगा, ठीक है।